बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। मैं आज लेकर आई हूँ caramelpopcorn की रेसिपी। इससे पहले मैंने जो बनाए थे वो नमकीन popcorn बनाए थे, साल्टेड, वो भी मेरे चैनल पे मौजूद है। देखें मैंने चूल्हा खोल लिया है, तेज़ आंच की भी अभी मैंने इसमें डाला है टू टेबल स्पून बटर, आप ऑयल भी डाल सकते हैं। इसको मेल्ट करेंगे। जब ये मेल्ट हो जाएगा इसमें हाफ़ कप के जितने वो जाएंगे popcorn. ये देखें मेल्ट हो गया है मक्खन। अब इसमें हम डाल देंगे popcorn हाफ कप। मैंने चूल्हा भी बिल्कुल स्लो कर दिया है ताकि एकदम उछलना ना शुरू हो जाए। इसको मैं अच्छी तरह फ्राई कर लूँगी ब्लू बैंड में, मटर बटर में, और इसको मैं कवर करके रख दूँगी। तेज़ आंच कर दूँगी मैं अब कवर करके, ठीक है। एक मिनट के अंदर अंदर तैयार हो जाते हैं popcorn. ये देखें अच्छी तरह कवर कर दीजिएगा वरना बहुत ज़ोर ज़ोर से उछलते हैं ये। तेज़ चूल्हे पे ही हमने बनाने हैं ये popcorn, फुल आंच रखनी है इसके नीचे। ये देखें तैयार हो गए हैं और थोड़े से ठंड मतलब रुक गए थे, उछलना बंद हो गए थे, तो मैं अब इसको एक बाउल में निकाल रही हूँ। ये देखें तैयार हो गए हैं popcorn. अब इसका कैरेमल तैयार करेंगे। चीनी लिए एक कप, बटर लेंगे two tablespoon, one four teaspoon लेंगे baking soda, one four teaspoon लेंगे वनीला एसेंस। अब जिस पैन में हमने बनाए थे popcorn उसी में मैंने टिश्यू से साफ़ कर लिया था पैन को। अब मैंने चूल्हा खोल लिया तेज़, इसमें जाएगा टू टेबल स्पून बटर, आप ऑयल भी ले सकते हैं। इसमें डाल दी मैंने एक कप चीनी, इसको हम मेल्ट होने देंगे। ये देखें इस तरह बिल्कुल स्लो आंच पे ही हमने करना है ये अमल, तेज़ आंच नहीं करनी, बिल्कुल स्लो स्लो आंच पे ही मैंने डाल दिया मीठा सोडा, इसमें बेकिंग सोडा वो डाल के मैं अच्छी तरह मिक्स करूँगी। बिल्कुल स्लो आंच हुई हुई अभी भी इस वक्त भी इसके नीचे। अब मैंने डाल दिया वन फोर टी स्पून के बराबर वनीला एसेंस, इसको भी बस मिक्स करेंगे और चूल्हा बंद कर देंगे। इसको अच्छी तरह मिक्स करके चूल्हा मैंने बंद कर दिया। अब मैं इसमें डालूंगी popcorn और इसको अच्छी तरह से कर लूँगी मिक्स। मिक्स करके आप इसको किसी ट्रे में निकाल लीजिएगा, ठंडा हो जाए तो इनको अलग अलग कर लीजिएगा हाथ से, तो ये बिल्कुल सही हो जाएंगे ज़बरदस्त। चलें जी, आज आप पानी पीने की सुन्नत करते हैं। पानी पिएँ, जब भी आप बैठ के पिएँ, देख के पिएँ, सर ढाँप के पिएँ, बिस्मिल्लाह पढ़ के पिएँ, ठीक है। तीन सांस में पिएँ और पानी पीकर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह लाजमी बोला करें, ठीक है। आप मुझे रखिएगा अपनी दुआ में याद, मैं आप सबको रखती हूँ अपनी दुआ में याद। अब मेरे चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।